यूटूब एब पर घंटी बजाओ और खबरे अभी तक की हर खबर की अपडेट पाओ आपको जानकारी देदे कि Commonwealth खेलों में हर्याना के खिलाडियों ने कुल मिला कर 22 पदक अपने डाम किये विजेता खिलाडियों के सब्मान के लिए सरकार की और से 26 अप्रेल को एक सब्मान समहारों आयजित किया जाना था जिसके घोशना भी की गई थी लेकिन बाकी विभागों के और से खेलने वाले खिलाडियों ने सरकार की और से दी जाने वाली पुरसकार राशी को लेकर सवाल खड़े किये उस वक्त आनन फानन में सब्मान समहारों में अगली घोशना खोने तक के लिए सब्मान समहारों को स्थगित किया गया था अब CM के विदेश दौरे से वापस आने के बाद हर्याना के खेल मंत्री अनिलविज और हर्याना के CM मनोहर लाल खटर के बीच पुरसकार राशी को लेकर आम सहमती बन गई है सरकार अब पुरानी खेल लिती के अनुसार ही हर्याना की 11 पदक विजेता खिलाडियों को पुरसकार राशी देने जा रखी है और इस सूरत को अगर खुद खेल वंत्री अनिलविज इस स्थीती को पूरी तरहां से साफ कर चुके हैं इतना ही नहीं अनिलविज ने पूरुफ सीम भूपे निर सिंग हुड़ा को उनकी खेल लिती को लेकर खेरा और कहा कि हुड़ा ने किसी काईदे कानून को नखी माना ना ही इनाम देने के मामले में और ना ही नौकरिया दिये जाने के मामले में नियमों को माना कया उनके खिलाफ अनेको रिप्रेजेंटेशन मिली हैं हमारे पास आई हैं वो काईदे कानून पर चलते न की थे लेकिन हमारी सरकार काईदे कानून को मानने वाली सरकार है तो क्AMAन Laureth Games हुए और हर्याना के खिलाडियों ने देश का नाम रौषं किया साथ हि हर्याना का नाम रौषं किया खिलारीओं को सम्माली करके जाने की जब बात आई तो उस वक्त सरकार विफख्ष के निशाने पर आई चुंकि जो हर्याना की और से खिलारी खेले उसके अलावा जो रेलवे की और से खेले उनकी इनावी राशी में अंतर को लेकर लगातार बवाल देखा गया विवाद देखा गया पिछली जो सरकारी रखी जिसमें कॉंग्रेस की बात कर ले जाए इनलों की बात कर ले दोनों की पार्टियां सरकार को खेरती रसराई कि कभी इतिहास में ऐसा नखीक हुआ कि खिलाडियों के इनाब में कोई भी तरक दे कर कटोती की जाए। लेकिन हर्याना सरकार का तरकी रखा कि जो हर्याना की और से खिलाडी खेले हैं अगर उनके बराबर ही राशी रेलवे की और से खिले खिलाडीयों को दे दे जाएगी तो हर्याना की और से खिले खिलाडीयों के साथ ये भेदभाव होगा जो सरकार नहीं होने थेगी। तो 26 अप्रेल तारीक निर्धारित की गई थी, सम्मान सम्हारों आईजित किया जाना था, खिलाडी अपने घरों से सम्मान सम्हारों के लिए चल भी पड़े थे, वो रास्ते वे थे उस वक्त ये जानकारी दी जाती है कि इस सम्हारों को उस वक्त के लिए सगित किया जाता ह जब तक की तारिक निर्धारिक नखी की जाती तो एक बार फिर से CM के विदेश दौरी के बाद ये जानकारी दी गई है हर्याना के खेल मंत्री अनिलविज ने जानकारी दी गई है कि पुरसकार दिये जाएंगे नकद इनामी राशी दी जाएगी लेकिन जो पुरानी खेल न सफारिश भी की गई है लेकिन सीयम के विदेश दौरे से वापस लोटने के बाद अब जो स्थीती है वो पूरी तरहां से साफ हो चुकी है तो हुड़ा के खिलाफ भी हर्याना के खेल मंत्री अनिलविच बोले है कि उस वक्त ना नियमों को माना गया ना कानून काईदी को समझा गया माना गया नौकरिया देने की बाद कर ले जाए या फिरी नाम देने की बाद कर ले जाए खुड़ा साब किसी कानून कायदी को नहीं मानती थे लेकिन हमारी जो सरकार है मनुहर सरकार है वो हर एक नियम कानून कायदी को मानने वाली सरकार है तो पुरानी खेलनिती के हिसाब से ही सम्मान दिया जाएगा तो हर्याना के कुल मिलाकर 22 पदक आये थे उनमें से देलवे की और से खेले गए खिलाडियों की और से खिलाडियों को लेकर लगातार विवाद रहा उस पर अब स्थीती पूरी तरहां से क्लियर खूटी नसर आई है खेलमंत्री ने कह दिया है कि पुरानी खेलनिती के हिसाब से ही खिलाडियों को सम्मानित किया जाएगा तो 26 अप्रेल को पंचकुला में ये कारिक्रम आयजित किया जाना था लेकिन हर्याना की कई खिलाडियों ने इस कारिक्रम का वहिश्कार किया था जिसके चलती कारिक्रम स्थागित भी किया गया अब जाकर एक बार फिर सेजानकरी दी गई है कि पुरानी खेलनिती की बुनियाद पर ही खिलारियों को सम्मानित किया जाएगा उसमें किसी तरहा का कोई बदलाव नखी किया जाएगा तो शुरुआत में भी सरकार की ओरते जब कहा गया कि इनामी राशी में कटोती की जाएगी सभी खिलाडियों को बराबर इनामी राशी भी जाएगी उसके बाद एक बार फिर से फैसला लिया गया कि एक बार फिर से स्थीती साफ की गई खेम मुख्या मंतरी जी ने कह दिया उसके बारे में कि जो हमारी खेल लिती है उसी के तहट इनाम दिये जाएंगे और खेल लिती तो यही कहती है कि जो हर्याना से खेले हैं के वल उन्हीं को इनाम दिया जाएगा दूसरों को नहीं दिया जाएगा हमने उसमें चेंजिस करवाए थे कि दूसरों को दिया जाए पर अब क्योंकि वो विरोध कर रहे हैं इनाम लेने के लिए तो मुख्या मंतरी ती ने सोनी बत में स्पस्ट कह दिया कि उनको नहीं दिया जाएगा अब हुडा साब ने तो किसी काईदे कुनोन को मना ही नहीं ना इनाम देने के मामले में और ना नोकरियां देने के मामले में और उसके उनके खिलाब हने को रिप्रेंटिशन्स हमारे पास आई हुई है वो तो काईदे कुनोन से चलते नहीं थे लेकिन हमारे सरकार काईदे कुनों को मानती है आपको नहीं लगता कि खिलाडी आप लोगों से शिकायत कर सकते हैं नाराज हो सकते हैं इस भोशना के बाद लेकिन क्योंकि इस वार जो कॉमन बैल्थ में अच्छे अच्छे प्राइस दीते हैं इसके कार्ण से असे ने इस सोचा था कि जो पॉलसी है उस पॉलसी में थोड़ा डिल दे करके और जो खिलारी हर्याना के अलाबा अन्ने विभागों से भी खेले हैं उन विभागों से उसको काटकर करके बाकी राजी जो इनाम हमारा गोर्ड मेडल और इसके लिए उसके रिषाब से उनको दे दिया जाए और उसके लिए आपको पता आपने जैसे बताया कि पिछे अप्रेल महिने में उनके समान के लिए समर्व भी किया लेकिन उन्होंने इसका विरोध किया अब अगर वो विरोध कर रहे हैं तो स्वभाविक रूप से जो नियम कानून महों को यह सरकार नियम कानून मानती है पुरानी खेलिती की वनियात पर की खिलारियों को समानित किया जाएका निहीं देखे अब यह जो बाइस प्लेयर थे जो 11 प्लेयर जो थे वो हर्याना से थे जिस तरह से और बाकी के लोग विरोध कर रहे हैं कि जो रेलवे से खेला या वो लेकिन वो खेला तो हर्याना से ही अगर वो कहीं से भी खेल रहा है रेलवे से खेल रहा है तो वो हर्याना का है और हर्याना के लोग जो हैं वो इस बात स सूस कर रहे हैं जितने खिलाडी हैं इसी वज़ा से उन्होंने भहिशकार भी किया था आज वो देखिए अगर इसका मतलब ये कुछ लोगों को हर्याना का मानते हैं कुछ लोगों को हर्याना का नहीं मानते ही और खिलाडी जो है अगर वो अंतरराश्ट्रिये उसके उपर ख दिया, उसके बाद उनको कटोती करके अमाउंट देने की बात की, अब कह रहे हैं कि उनको अमाउंट देंगे नहीं, तो ये कर के रही है सरकार, इतनी ज़्यादा अपमान करने का खिलाडी एक तो कितनी मुश्किल से हर्याना को रिप्रेजेंट करता है, उनको कि वो उसमें रूची जो है, वो कम कर दें, ये इस तरीके की सरकार काम कर रही है, ये बहुत बड़ी जो है, मतलब काम है, गलफ सरकार का। अपने रास्ता रख लिया कि अपने लोगों का इसे अर्जेस्ट किया जाए, अब मुझे ये बताईए जो थी, एक व्यक्ती भारत में पैदा हुआ, भारत का ओरीजन है उसका और जाकर के वो इंग्लैंड की तरफ से खेलना सुरू कर दे, तो इंग्लैंड की तीम के इसको सम्मानित करता है, तो ये भारत की अपनी इच्छ है, वो करें, लेकिन इसका मतलब उसका अधिकार तो नहीं बन जाता है, मांदो, मुझे इस बारे में मेरा ये कहना है, देखिए हर्याना से खेले इंग्लैंड से खेल रहा हूँ, ये बच्चे इंग्लैंड से खेल अब सुनिये ना पूरी बात, ये कहरें देखिए जो व्यक्ति रेल्वे से खेल रहा है, वो रेल्वे से कोचिंग दे रहा है, रेल्वे उसके लिए सब प्रबंद कर रहा है, तो हर्याना अब नोट कर लें, जब आपका समय आएगा तो आप उस बात करें, मैं ये कह रहा ह हुआ हूँ कि उनको डिमोरिलाइस करने ही बात कैसे होगी, जो खेलाडी जिनके लिए हर्याना कोचिंग दे रहा है, आधेल्याना के लिए जिनके प्रबंद किया है, वो खेलाडी अगर जीत कर लाते हैं, तो उनली खेलारी उनकों देगे ना, वो हम पॉलीजी से बात भा कहा था कि Congress ने कैसे pick and choose की नीती पनाई थी लेकिन हमने सब नियम काईदे कर्माना दिया मैं बता रहा हूं न अभी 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 उसको CBI inquiry होने वाली है चिंदा मत करो उसमें भी आप फसने वाले हो जो नियम काईदे कनून थे केवल एक DSP दो DSP करेंगे उसमें लिए कोई प्रावधान नौकरी का नेखी था आप मता सोधा को जो नौकरी देती है उसको लेकर सवाल जरूर उठते हैं बाकी भी कई की ऐसे खिलाड़ी देखे बात यह है कि जुतने खिलाड़ी हर्याना की तरफ से खेले हमने उनको थ्रू कैबिनेट हमने उनको पास करके हमने उनको नौकरी देने का काम किया ममता सोधा को आप DSP लगा देते हैं बाकी जो प्रवता रोही है उनके लिए पांच लाग का प् जो हर्याना से बच्चे खेले हैं और हर्याना से जिन्होंने गोल्ड मैडल और दूसरे लिये हैं हमने उन सभी को चाए उनका उनका ममता सोधा के बाहरें जबाब देना ममता सोधा मैं वो भी हर्याना से बिलोंग करते हैं उनके साथ जो सुरिंदर कॉर थी वो भी थी उनक जिस बच्चे की क्वैदिफिकेशन नहीं है वो DSP लेवल के लिए वो कैसे बनेगा आप ये बताए ना जोगी रामजी आपने बात पूरी की जोगी रामजी हरी आप ये बात करते हैं उसके बात संजेशेर्वाद जी बहुत करते हैं कि वहारत का खिलारी अगर इंग्लेंड के लिए खेलेगा तो वहारत सरकार की मर्जी है इनाम दे या फिर नखी तो हर्याना का खिलारी भेरवे के लिए खेलेगा क्या बिल्कुल वैसा की है जैसे दूसरी देश के लिए खेलना देखिए जोती मैंदम जब क्रेटि लेने की तब तो बीजेपी सरकार कहती है भी श्यास्ट में से बाइस पदक हमारे हरियाना के बच्छों में ग्यापंग देते हैं उसका क्रेड़ कुद लेते हैं कि जैसे हमने इस सारा कुछ कर लिया और जब इनाम देने की बात आती है तब इनको दिखता है कि इनको पैसे क्यों दिय देखिए चौधरी देविलाल जी को जनमदाता माना जाता हरियाना का चोधरी ऑंपर का चुटाला जी नहीं यह निती बनाए थी खेल नहीं उससे पहले कोई खेल निती नहीं थी उन्होंने एक रोड रुपया इसके लिए प्राइज रख लिए ऑलम्पिक्स के लिए और म मलेश्वरी जो थी दूसरी स्टेट से थी और अरियाना में उसकी साध्य हुई थी तब भी उन्होंने उसको सम्वानी केशले किया कि हमारी स्टेट का नाम होना चाहिए सिर्फ एक ही थी और और होते तो भी हो जाते है और सुर्वात की करने एक रोड की सब से पहले पूरे कं अगर आप अगरती उसमें सरकार कि है उसको सरकार अगर पोलसान दे तो बाहर क्यों जाएगो यहां ऊसको मिलते या संमान नहीं मिलता तो भार जाता है अगर यहीं पर उसको समान मिलेगा नोक्री मिलेगी जञेगी यहीं पर ़िलेगा यां का नाम चमकाएगा यहीBut अब तो आपने यह क्यों किया सभी को मिलेंगे अगर उनको जादा मिलते होते हैं किया उनसे वापिछ लेलते आप अगर रेलवे उनको जादा देती होती है कि उनसे वापिछ लेते हैं इनाम होता है वाजिब सवाल है इनाम होता है यह नहीं होता किया आप उसको इनाम को काट लोगे इनाम कभी नहीं कर जाcer र्षे डेंगे का अपर करोड की राच्ज्य का रेल्वे डेदेता तो क्या हर्याना की खिलारियों से सरकार रेल्वे आपने बात कहते हैं आप यह की यह तेंगे सुनिए देखे जो पॉलिसी है उस पॉलिसी के हिसाब से यह कि जो हर्याना प्रदेश की होड़ से खेलने वाले खेलारी है हमने केवल यह कहा है आपने आपने कह लिए आपने कह लिए आपने एक रोड देना सुनिया तो हमने से क्रोड बुरी दुनिया में इस अधर बनी अभी भी हो करें लेगा चालिए यह आपने नोख्री सुनिया लेजय कर दो आपने नोख्री नहीं दी तो को समझे अप सम популяр कें है आप संध्र श्रमा जी थै कि वो रेलबे में तब गिये जब आपने नोक्री नहीं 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 सुन तो लो नहीं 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 कि अगर राजय सरकार के अंडर काम करने का मौका मिलता है जोगिराम जी की स्टेट्मेंट नहीं या मैंने खुद नहीं कहा नियुक्त वागाद कि यह आगे बढ़ेंगे कौन सा प्राइज जीत करके गई हरियना की खेल पॉल्सी का अधार कर नहीं कि स्पोर्स पोल्सी में हमेशा मेंड़मेंट की गुंजाइश रहती है लेकिन वरतमान में जो इसके अधार पर हम करेंगे इसे बाहर दो नहीं जा सकते हैं अम्रिकाश जी खिलाडियों के लिए कैसा ही फैसला सरकार काम यह फैसला अभी जो हुआ ने यह अच्छा नहीं है चोंकि प्लेयर ऐसी स्थिति में पहुंचा दिये अकभी देखो सबसे पहले जब 22 मेडल आए हर्याना के तो हर्याना सरकार नहीं हर्याना स्टेट पूरा गर अपने लेवल पे यह सब चीजें करता है उसके बाद लेफूे से यह सुरू हुआ उसके लेड़ तो पॉलिशी को पहले भी बताना चाहिए था, expose करना चाहिए था कि यह हमारी policy यह है लेकिन उस policy में दूसरे players को जो हर्याना से नहीं खेलते उनको देने का प्रवधान नहीं है तो उन players में भी यह रहता कि वाकई प्रवधान नहीं है तो उनको पहले ही बता दिया तो players के बीच में जो नहीं एक ऐसा संदेश गया है अगभी यह controversy सी हो रही है यह अच्छी नहीं है उनके लिए इनाव में बेरी किये जाना भी अपने आप में गलत खिलाडियों को लगता कि आप भी कुछ है आपको पूरा अनुभाव के इस बाद कटोती चाला भी दौनों ही चीज़े गलत है कभी एक टीम पर सब कुछ अनौंस हुआ था उसी साब से टाइम पे होना चाहिए था उन लोगों का सास बनाना चाहिए था कि आने वाले बच्चे कल को देखेंगे कि sports में यह controversy सी आ रही है क्योंकि हर्याना में जब आप writing में क्यों करते फरूम दा बिग्निंग में देखता आ रहा हूं अगभी फेस्ट देखे और जोने सब कुछ कर दिया जाता है यह गलत है पिछली सरकारों के तरह क्या रोफ लगते रखेंगे रखेंगे ने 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 सब्सक्राइब जब आपको वक्त देंगे कुमार रमीष जी हमारे सहियों के हमारे साथ नीद्रूम से जुड़ेख है क्या संदीश क्या जाएगा इस पैसले का कि अगर आप उसको इनाम राशी दे रहे हैं तो सबसे बड़ी बात यह कौन डिसाइड करेगा कि उपहार में जो पैसे दिये जाएंगे क्या उसकी भी कूई कीमत होनी चीए अगर हम किसी को इनाम देते तो यह सरकार के प्रतिवित्ता है कि वह किसको इनाम में कितना देती है लेकिन यहां सबसे बड़ी जो सरकार के लिए दिकत हो गई कि सरकार ने रूल एमाइनमेंट किया उसके तहत यह डिसाइड किया कि आप जो है नई खेलनीती के तहत पुरुषकार दिये जाएंगे और जब खिलाडियों को लगा कि इस बार तो मूटे पैसे मिलने वाले ह हैं और जो है उसमें लेकिन जो दूसरे खेलों के साथ जूड़े हुए और दूसरी विभागों साथ जूड़े हुए उनको लगा कि आप तो पैसे कटोती जो उनोंने विरो शुरू कर दिया सरकार को भी एक सिस्टम बनाना चाहिए और जब भी आप खेल नीती बना रहे ह जरूरी है जरूर है कि जो खेलने जाता उसको पूछे कि क्या इसमें आऊशकता है और कैसे नियम होने चाहिए और किन लोगों को पैसा मिलना चाहिए तो जब हो बताएंगे तो सही खेलने ने तब ही तयार होती है। इसलिए आज सत्ता पक्षपर अबिपक्ष के दर आव बिल्कुल उम्परकाश जी खिलाडी भी समझे इस बात को की जोड जबरदस्ति से इनाम लिया तो क्या लिया और सरकार का अपना फैस्नाग है सरकार के इतना ही नाम देगी इतना ही नाम देगी वाइकाट है। जब करेंगे एक पाने से लिया जाना था सब्सक्राइब प्लीज से सुनिये एक मिंग्राशाब मैं आपसे जवाब लूँगे सवाल करेंगे आपसे अमरिकास जल्दी बात कुरी किछे पॉलिजी के बाद आप ने दुबारा क्यों कहा अपको हम इतना पैसा काट के देंगे प्र उसके बाद उसको भी मना कर दिया तो यह प्लेंस के लिए बहुत बुरा है कि जो हर्याना से खेलेंगे केवल उनको दिया जी आप सक जवाब दीजिए का बजरें पुणिया जी है हमारे साथ खिलारी फोन लाइन पर जुड़ेंगे पुणिया जी बहुत सवागत है आपका अभी कॉणवेल्ट गेम्स में जो खिलारी खेलेंगे उनको उनको लेकर सरक देखें जो खिलारी का सम्मान है वो खिलारी कोई खिलारी है वो देश के लिए खेलता हो आपया है यहां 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 रेन के लिए खेलता है जन्दा लेके बागता तो देश के लिए बागता है बलकुल और जो खिलारी का सम्मान है वो खिलारी का अच्छे से करना थे खिल जो देश के लिए के लिए के लिदा उसको असे समानित कहना चाहिए उसका मनोबल तोड़ना चाहिए उसका मनोबल उपर लेगे जाना चाहिए जैसे यह आज तक ऐसा दूआ ओलम्पिकी ताइम पे को निगिया ऐसा हा ओलम्पिक ताइम पे तो जब अलम्पिक ताइम पे ना सबसे बड़ी बात है कि जो लोग जो खिलाडी हमारे हर्याना से गे हमारी जो नीती थी हमारे सरकार के टाइम पर जो नीती थी वो स्पैट थी उसके अंदर हमने सभी का प्रावधान किया था जो हर्याना से खेल रहा है बच्चा उसके मदर उसके मदर अगर खेल क? किया हम के कि आदमी को धोड़ने का काम नहीं किया लेकिन जो सब्सक्राइब कते हैं तो नहीं है लुट्वोट कर रहे। नहीं होरह उनको भीन तो. इसका मतलब आपके नारा जो हरयाना एक था उससे आपने प्रोब्लम के लिए कितने प्लेयर थे जो बाहर जोब करते हैं क्या उन 11 प्लेयर के लिए हरयाना में जोब पॉसिबल नहीं है है लेकिन किसी की इचा ही नहीं है कि अमारे प्लेयर को जोब नियत का होना ज़रूरी है आपको लगता है स्यच्चा करेंगे जे के सरकार रहे कि खिलारी कें मनोच कुपार की कहते हैं कि नोक्रिया पहले exercise दे रखी थी अब कटोटी किया जाना या इनाम ना दिया जाना ये भी खिलारियों को आप मान खें जोती ये बताईए कि एक खिलारी हर्याना से खेलता है और उसको भी हम उतना ही पैसा दें और एक खिलारी रेल्वे से या अन्ने विभाग से खेलता है वो विभाग से पैसा लेता है हर्याना तो जो सिर्फ हर्याना से खेला खेलाए उसके मन पर प्रिते कि वह नी विरौध करेगा क्या कि हमें तो आपने 2 प्रोड दे दिया और उनको सब्सक्त भाद अबराबरी पर लाने के लिए कि उनको वहां से मिला है हार्याना तो एडिशनल उनका सम्मान कर रहा है यह कोई हार अभी कोमन वेल्थ गेम हुए, अब कॉमन वेल्थ गेम में जो कुछ हुआ, उसमें जो खिलारी जीत करके है, जो पॉलसी बढ़ी है, उसी के अधार पर उनको देंगे ना, लेकिन उसमें हमने अमेंड कर दिया, कि उन खिलारीों का मोर देंगे, जो हमारे हर्याना से नहीं खेले हैं, जो कि पॉलसी में नहीं था, तो यह अच्छी बात थी, इस बात की उल्टा प्रसंट सा करनी चाहिए था, यह उनको आधिकार नहीं था, उन खिलारीों का अधिकार नहीं था कि वो उनको यह इराशी दी जाए, लेकिन हर्याना नहीं समाना, कि ए खेल को परसाइथ करनेंगे लिए, जब खेलों में पदक आ जाते हैं, जब हर्याना सरकार वि प्रशार नाशी बीड़ाद करी गई थी आगे के भविश्य की क्या पॉलसी होगी बनाई जा सकती है उसमें खिलारियों से सला लेकर के और अच्छा किया जा सकता है ने चेंज तो हमेशा अभी तीन बार चेंज करें गए जी आप क्या बार पालसी चेंज ने करें पालसी एक है वो क्या है डिल पालसी बनाई है जिसा अधाय क्या हम खिलारियों को जो प्रसार नाशी भी फॉलंपिक जो जीत करके आए गाईगा आप पांच करोड देकर हमने जोड़ करके उनको उतनी राशी दी जाएगी जितनी हर्याने के खिलाड़ी को बिलगा है अब आपको नहीं पॉलसी बनाई है उसमें देंगे क्या पॉलसी कोई नहीं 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 बनाई गई है इसमें सिर्फ हर्याना सरकार क्योंकि हर्याना सर्कार के पास अधिकार है नहीं रुड़कार की मुख्यामंतर जी के पास अधिकार है है यह दिकार का बोँसा अधिकार है कि इसको कितना इनाम दिया जाना के सरकार ते करेंगी अन्य सरकार को अदिकार है जो पॉलिशी बनाई है राइटिंग में उसotion करें रही सरकार शरकार को उतावलापन दिखाना ही नहीं अग्वी हमारे 22 खिलाडियों को हमारे 11 खिलाड़ी मैडल लेकर आए यह सरकार का यही बयान होना चाहिए था 22 क्लेम किया जब 22 का क्लेम किया था 22 को उसी तरह सम्मान दीजी जैसे 11 को दे रहे हैं क्योंकि यह सबसे जरूर यह पोस्टर लगा लिए आपने अड़र्टाइज जोना चाहिए था कि 11 को हम नोकरी भी दे रहे हैं कब देंगे आपके पास जवाब लेंगे सब्सक्राइब आपके पास जल्दी फिर जल्दी बोले मैं सर्मा जी को यह कह रहे हैं कि वह खिलारी नराज होंगे जो हरियाना के क्योंके उनकों से ज्यादा मिले करें किसी कैसा आपके पास आया के अनुद्धी बिल्कुल यह बड़ी बात है क्या इसने शिकाएक थी कि हमें कम राशी नहीं मिलनी चाहिए किसी भी तो सूरत में सभाथा certainly है सब्ह hidden कि अपको जवाब लेंगे हम मारे साथ पुमा याइन पर हैं पशसी जो पनल पर यह यह आंस तरह अपमान नहीं हो आज तक किसी खिलागे वह पहले ओलफिक टाइम पर लिस होता है यह प्रे श्टेटों एक शिलागे वह बुलागे उनकी स्टेट ने भी दिये ते पहर हमारी सटेट को देनी इनको और आज बात लोकरी की है लोकरी कि चारशान सरकार को गया करते हो देट है कि अज़कर को आपको तो तो देख है थास क्रिमाया वह अभी पलाइस ने ऐख फारने कि यॉड़ागे में तो यह वल्गेता है ज्वेशे में इस्टेटा ने जोड़ाए गिए थाफ आप देख देख है अब आपको आपको तो दो दोगे है और गहाँ चो जो पहले से तय हैं खेलने के हिसाब से नौकरी तो उसी की बुनियाग पर दी जाएगी पर उसमें मैने चार बार कागशिव दिये हैं सुनिये सुनिये जोगरिया जोटुशी तो उन्हाँ संदे अर्वाजी आपसे कि वी कहा गया तो आपने सुन लिया है तो इस पॉछे के लोगहे। ने निपनाया है। आप तरह कि लोगोंधे जो आपने सुन पेड़ने सुन पाहुए सुन्हें जोब लें युशे एक वी तरफोलाव भाया है ना ऑड़ाई जाओंगम कायों प्र utilizz किया एक बोरो टोलाओ किसा यहां बाद किया झाल आसे काया हम पुक्र पड़ जिद सुनिशक्कटे का इन कि यह किसी लिंद विल्षे तरम्नार भाको टूंसी है आप लिगतर एक जोड़ चनल एक साल मैं ठा तो आप से जवाब आएगा या आप सिर्फ उच्छा उच्छा बोल करके जो आपकी गल्तिया आप आप आपकी तरह नहीं है कि आप अपनी पॉलसी बना करके और जिसको चाहे इसको भर्ती कर ले हर्यान सरकार्ट ने कि पॉलसी बनाई हुए है कि 6% कोटा उसके दर तेय है उ हुए अपने 6% कोटा बनाया लेकिन मुझे एक बाद बताये मैंने पहले भी आपको पताया क्वी जो डिस्ति के बनाया चैपने 6 परसेंट को बनाया जब आपने उस 6% कोटे के अंदर एक्जाम देने के लिए जाएगा, मैं आपको बताओ, नाइन्थ क्लास के बाद मैंने कभी क्लास ने अटेंड किया, मैं जुनियर केम में इंडिया के में चला गया, और 87 तक में इंडिया केम में रहा, मेरे पास पीरियड ही नहीं है कि मैं आपको किसी को, ये स्टेट के लिए है, अब वो आदमी जो इंटरनेशन लेवल पर खेला है, वो एक्जाम देने जाएगा, और एक्जाम कलियर नहीं करेगा, आपके 6% कोटे में नहीं आएगा, वो वह बात राद है, चले जवाब पीजेगा, आपको कलियर नहीं है, आप आपको कुमार रमेश जी, इनामी राशी के अलावा नौकरियों को लेकर भी सरकार से सवाल किये जा रखे हैं, बजरंग्पुनिया को अभी आपने सुना हमार साथ ओन लाइन पर भी है, कि राजे सरकार अगर नौकरी दे देगी तो बाकी किसी जगह पर खिलारियों को सबसे बड़ा मुद्दा है, पिछली सरकारों ने जो नौकरी दे खिलारियों को आज कटगरे में खड़ी है, अभी हाली में जो खेल मंतरी अनिल विजुनों ने का कि ममतास साउधा की नौकरी भी खत्रे में है, क्योंकि उनको नियम के अनुसान नौकरी नहीं दी गई, ज और आप समझ सकते हैं, आने वाले समय में नौकरी के लिए बहुत बड़ा खत्रा है, अब इस सरकार ने जो नियम बनाए हैं और उस सरकार के लगबग 4 साल पूरे होने को जा रहे हैं, अब सबसे बड़ी समस्या है कि इन नियमों के अनिसार किनको नौकरी मिलेगी ये बव पर खत्रा सता रहा है, क्योंकि सरकार ने कहा कि आप अगर नियम से नहीं लगें तो आपकी नौकरी जा सकती, इस बारे में बाकाइदा खेल मंतरी का ब्यान साफ आ चुका है, और कहीं न कहीं न खिलाडी के लिए खत्रा है, तो सबसे जरूर यह जो हमारे पस खिलाडी है, हमें उनको सेफ्टी देनी चाहिए, हमें उनको ये बताना चाहिए कि आप प्रदेश के खेलेंगे, डेश के खेलेंगे, क्योंकि कभी भी अगर विष्यू में कोई खेल हो रहा है, तो आप ए समझेए भी overlooked का PBooks कृत्रा इन्हीं होता है, वह genदे नहीं लिए खेला है, तो जो चार साल में लोगों के साथ दोखा गिया उन सभी के लिए खत्रा है लोक्रिया नियमों को तहत ही दी जाएंगी लगाई जाएंगी अपर बाटे जाएंगी अपर पाते जाएंगी अपर इस तहुलियत के हिसाब दॉवाल उखेंगे अपर आप पाक सापों आप पाक सापो अकर तुल्नात्म रूप से बात की जाए खेल लिति की और नौकरिया दिये जाने की तो पिछली सरकार की तुल्ना में ये सरकार बहतर है या फिर पीछे खड़ी है में गान बदेखिए यह सरकार को स्टाइब भुम डेखिए कि हम यह निटी बना रहे हैं यह बना रहे हैं यह करेंगे एक रगए इसकेलिए मुझी आज बिला जी ओफर मिला है आप जवाब दे रिचे थे रही है कि ठेस्ट कर दो घाल यथा हम व्थर मैं छेल में छेल में ठेस्ट देंगे या अपसथ देंगे यां पटाइब से रहा है हम तेस्ट देके तो यह तक आयकी आमरी या जोब के लिए उपर होगा अगर कोई दस्वी पास वेक्ती कोई खिलाडी इंटरनेशनल कोई इवेंट में वोल्ड मेल जी जेता है और कल को हम इसको डीएस्पी लगा देते हैं कि अगरा देते हैं और क्राइब घुटनेशनल कोई डीएस्टी लिए जो फासने लगते हो ना पीचप बोलने लगते हैं पॉजिए बिए पालिफिकर आपके पैसे देंगे वह काईदा है जो देंगे पैसा वह काईदा है परिक्षा भी दी लानी चाहिए उसे के अधार पर कोई लेना देना नहीं है अगर आप यह कहेंगे और रिटन टेस्ट दे देगा और बीए होगा में पेच्डी होगा और खिलाड़ी नहीं हो सकता बहुत ही मुश्कल है कोई रेर में रेर मिल जाए दूसरे कंट्री में आप देखें बिना पड़ाई सुरू से लगाते हैं और गेम तक ले जाते हैं को एची पॉलिशी बनानी है सबसे जरूरी चीज है कि माल्या 6% कोटा दे दिया 6% कोई भी पोस्ट निकली 6% कोटा दिया चलो एक ही पोस्ट बनती है दो पोस्ट बनती है उनको अलग से रख लिए वो इंट्रू और टेस्ट से परे कर दीजिए और प्रेक्टिकल पर आज कि वहीं लोग तो देंगे ना क्या स्रेक्ट यह संबढें के बोलेंगे लेंगे यह जान बोच पे लिए समझेंगे यह जान और लुगत अब अपने सारे कारीकरफां को सट करेंगा है सब्सक्राइब करने वाली ने सब्सक्राइब क्या नगिटिव जाएगा सरकार का फिलहाल जो फैसलाइब सब्सक्राइब करने ने सब्सक्राइब करने और यह अपमान जो है हर्याना के लोग बिल्कुल नहीं सहेंगे अगर यह गल्त काम करेंगे तो हमारी सब्सक्राइब लगाएगी हम कुमा सब्सक्राइब करोड का वजट हो क्या बहुत ज्यादा फर्क पड़ जाता अगर राजी सरकार की और से खेले खिलाडियों की राशी बना दी जाती देखे खेल एक खुशहाली का प्रतिक होता है और खेल कभी राजनितिक चीजों का शिकार नहीं होना चाहिए सबसे बड़ी बात है कि जैसे मैं पहले कह रहा था कि अगर कोई भी खिलाडी अर्याना से खेलता है कहीं से भी खेलता है वो देश को प्रिजन करता और अब खिलाडियों को दूसरे पर्दैशों में चर्चा हो गोगई सुनिये सुनिये संय जी सनिये मरी बात तुनिये आपकी रही ड़ी Are सिध्ये से डूसरे घ्राडी से दूसरे खिलाडी प्रेलेख होते हैं और सबसे बड़ी सबस्क्ktionale Aa इस प्राइबाई प्रिश के लोग मनाएंगे लड़ी वो इंगी कि नाम ही खाट गाटी को इसकी का लिए потреб van मुक्रारी के अधर के लिए किना मुश्किल है कि खेरल्धी में थोड़ा मदलाव कर दिया जाये स्टेट हैं। बजरंग पुनिया अभी अगला कदम क्या होगा अभी अगला कदम क्या होगा आप लोगों का क्योंकि जो नाराजगी है वो खुल कर सामने तो आ चुकी है सरकार से आपको पैसे कांट के डेनेसे में उन्धार चुक रहेंगी काथ यह वो जो जो नहीं करते हैं जब वह नहीं किसी डिपार्टमेंट में तो इसे सरकार कुछ भी जर्जा रही है इसे दुखसानों राखेल गवाज़ा जब रियो ओलंपिक होते हैं उस वक्त अलगवाटी क्यों होती है वद्रंगुनिया का सवाल करें लिए रियाना इसे बोट निच साथ और विर्भाय जाया है कि हम उनको नेती के तहत दे रहे थे आप यह समझाएजी जी पैसे क्या गरएँ जागे वो तो सरकार ने देए और सरकार की नीती यह समझ भी नहीं रहा है कि सरकार की लिए रास्ता कितना मुश्किल हो सकता है आगे खिलाडी अगर नाराज होते हैं जो उन्हें काम उसी पर कहना चाहता हूं शर्मा जी आपके विधायक नराज हों तो क्या उनको मनाएंगे नहीं अगर आप ही के खिलाडी हैं अगर वो कहीं भी खेलने जाते हैं चाहिए देश की तरफ चे खेलते हैं तो सबसे पहला नाम हर्याना का मशूर होता है ना कि किसी अच्छा मैडल लाते हैं तो आपको गर्व से जो है सीना फुला के कहना चीए कि जो हमने किया हूं बहुत शुक्रिया बजल पूरिया आपका फोलाइन पर जुड़ने के लिए और बहुत शुक्रिया सभी मेहानों का स्टूडियो में हमारे साथ वरी रहने के लिए वक्त देने के लिए तो इनामी राश्टी जो थी उसमें एक बार फिर से बदलाव करके गोशना कर दी गई है कि पुरानी खेल लिती के हिसाब से ही इनाम दिया चायका में